आशुतोष भाई, पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था तो बन गए हैं, दोनों तरफ के आंकड़े हैं, पर ये आम आदमी के सामने जब सवाल पूछा जाता है तो बल्ले बल्ले करने वाले लगभग चौसठ फीसदी लोग हैं, अड़तालीस जमा सोलह अगर कहा जाए तो, कि देखिए हम ताकतवर अर्थव्यवस्था बन गए।
जी। देखो संदीप, ये आ, कोई बहुत बड़ी उपलब्धि हो मैं इसको तो मानता नहीं। उसका कारण बहुत स्पष्ट है। कारण स्पष्ट है कि आज की तारीख में अगर आप अनएम्प्लॉयमेंट का रेट देखेंगे और वो भी 20 से 25 साल की उम्र वालों की रेट में, तो वो वो जो आंकड़े हैं वो हम सबको डराने वाले आंकड़े हैं। करीब 27 परसेंट से लेकर 30 परसेंट तक के वो आंकड़े हैं।
बयालीस दशमलव तीन फीसदी, बयालीस दशमलव तीन फीसदी का आंकड़ा है पच्चीस साल से नीचे के जितने ग्रेजुएट्स हैं जो अनएम्प्लॉयड हैं।
मैं मैं जी बिल्कुल बिल्कुल। और दूसरा, अभी कुछ दिनों पहले इकोनॉमिक टाइम्स में एक बहुत शानदार स्टोरी आई थी। वो कह रहा कि soaring high end falling low end, यानी जो अमीर लोगों लोग लोग जो जो चीजों को खरीदते हैं, जो 10 लाख से ज्यादा की जो कार खरीदने वाले लोग हैं, उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। लेकिन बहुत बड़ी ऐसा तबका है जिसकी आय लगातार घट रही है। और ये इंडिया टुडे का जो सर्वे आया था, वो सर्वे ये कहता है, वो भी सर्वे भी सी, सी वोटर ने किया था कि अगले साल आपकी आय बढ़ेगी या घटेगी, या कहने वाले लोग थे, घटने वाले लोग थे बासठ प्रतिशत थे। और अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति कितना अनसेटिस्फाइड है वो संख्या बहत्तर परसेंट।
नहीं, आर्थिक विषमता जो ये चुनौतियां हैं, चुनौतियों पर चुनौतियों पर हम बात करेंगे, पर अर्थव्यवस्था का बड़ा होना, हालांकि पांच ट्रिलियन इकोनॉमी हम बनने वाले थे, अभी तीन के आसपास ही हम लटक रहे हैं, पर हकीकत यह भी है कि दुनिया में सबसे तेजी से अगर किसी की विकास दर बढ़ रही है तो वो भारत है।
तो आज की तारीख में ये अर्थशास्त्रियों, संदीप, ये सब ये सब मिसनोमनर है। मैं मैं कहता हूं ये सब मिसनोमनर है।
हम्म
मिसनोमनर क्यों है, क्यों है ये? अगर आप मुझे वक्त देंगे तो आपको बता क्यों मिसनोमनर इसको कहा जाता है।
हम्म
आप 140 करोड़ की आबादी है, 140 करोड़ की आबादी के मुल्क की अर्थव्यवस्था का साइज ऑटोमेटिकली बड़ा होता है।
हम्म
आप उसकी उसकी तुलना तीन करोड़ के, के कनाडा से नहीं कर सकते, आप उसकी तुलना जो पांच पांच करोड़ के फ्रांस उनसे नहीं कर सकते। जब आप आबादी के हिसाब से देखेंगे तो आपका साइज ऑटोमेटिकली बड़ा हो जाता है। लेकिन दो चीजें, जब भी नरेंद्र मोदी की अर्थव्यवस्था की दो, 2014 से 2024 की तुलना की जाएगी, ये बार बार लिखा जाएगा और कहा जाएगा it's a year of lost opportunities. आप देखिए, पैंडेमिक को जोर दिया जाता है, लेकिन पैंडेमिक के ठीक पहले भारत की अर्थव्यवस्था लगातार आठ से आठ में नीचे गई तो 3.47 था उस, उस क्वार्टर में।
हम्म
अगर जिस तरीके से जीएसटी लगाया गया, जिस तरीके से पैंडेमिक के लिए लॉकडाउन किया गया, जिस तरीके से डिमोनेटाइजेशन किया गया, आप 14, 15, 16, 17 लगातार आप 8 परसेंट पे ग्रो कर रहे थे। उसके बाद आप कभी 8 परसेंट की ग्रोथ रेट टच नहीं कर पाए अगर आप पेंडेमिक के फौरन बाद वाली वाला क्वार्टर अगर आप छोड़ दीजिए तो। तो आज की तारीख में 2023 के पहले हमें पांच फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बन जानी चाहिए थी, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जानी चाहिए थी। इन सब चीजों पर चर्चा नहीं होती है, ढोल मजीरे बहुत बजाए जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
प्रश्न इसी बात को लेकर यह है कि जिस तरीके से क्या अर्थव्यवस्था हमारी ग्रो कर रही है, क्या वो सही तरीके से ग्रो करना चाहिए? क्यों आपने डीमोनेटाइजेशन, आज तक सरकार ने इसका जवाब नहीं दिया?
पर अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय जो रेटिंग एजेंसीज हैं वो बहुत बुलिश हैं भारत को लेकर, भारत में संभावनाओं को लेकर।
क्यों आपने बिना पूछे लॉकडाउन लगा दिया, सरकार ने इसका जवाब नहीं दिया? क्या? बट अभी आईएमएफ अभी आईएमएफ की रिपोर्ट आई है, आईएमएफ ने कंसर्न जताया कि जिस तरीके से GDP debt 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 GDP का रेशियो बढ़ रहा है और दो लाख पांच, दो सौ, दो सौ पांच लाख करोड़ का डेट हिंदुस्तान के ऊपर चिंता का विषय है। यह भी तो उसका उसका एक फर्क है कि नहीं फर्क है?
हम्म।
तो हम सिर्फ आजकल एक बार आप कुछ लोग ये कह सकते हैं कि आप तो हमेशा नकारात्मक ही चीजें देखते हैं।
हम्म।
हकीकत यह कि अगर हम अंदर बैठकर अपनी आलोचना करने के लिए तैयार नहीं है और जो आलोचना करने वाले लोग हैं उनको आप नेगेटिव घोषित कर दीजिए और उनकी ब्रांडिंग कर दीजिए और कह दीजिए भाई ये तो ऐसे ही लोग हैं, इसका मतलब यह कि आप कहीं ना कहीं आलोचना सुनने के लिए तैयार नहीं है और जो आलोचना करने वाले लोग हैं उनको आप पसंद नहीं करते। मेरा कहना यह है कि जिस रफ्तार से नरेंद्र मोदी जी ने देश की अर्थव्यवस्था संभाली थी, जिस आठ प्रतिशत के हिसाब से तीन साल लगातार ग्रोथ हुई थी, अगर आज उसी हिसाब से ग्रोथ हुई होती तो आज हिंदुस्तान फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी होता। इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा और क्या इस, क्या इसके बारे में बीजेपी या सरकार के लोग कुछ बोलने के लिए तैयार है या उनके समर्थक बोलने के लिए तैयार है?
ठीक है, अभय आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे।
देखिए, जो आशुतोष जी ने एक जो बात कही ना कि नकारात्मकता का आरोप है, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि हम सब, आशुतोष जी हों, हम हों, आप हों, अगर देश की अर्थव्यवस्था वास्तव में तरक्की करेगी, जनता खुशहाल होगी और उस खुशहाली का लाभ हमको भी प्राप्त होगा, तो हमसे ज्यादा खुश और कौन होगा? हम देश की अर्थव्यवस्था तरक्की कर रही है, इसको नकारने वाले होते कौन है?
हम्म।
अगर देश की अर्थव्यवस्था में अगर 80 करोड़ लोगों को सरकार मुफ्त अनाज दे रही है, तो हम कैसे मान लें कि देश की अर्थव्यवस्था जो है वो इस इस मुकाम पर पहुंच गई है?
हम्म।
क्यों इसका मतलब यह है कि लोगों की स्थिति क्या है, बेरोजगारों की संख्या इतनी बढ़ रही है और सरकार की सरकार आमदनियां छिन रही हैं, आमदनियां मिलने की बजाय बिल्कुल एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी जो है वो माइनस में है।
उस पर आएंगे, वो चुनौतियों पर तो आएंगे।
तो ये नहीं, मेरा कहना यह है कि ये नकारात्मकता का आरोप जो है ना, ये बिल्कुल बेकार आरोप है, इसका कोई मतलब नहीं है।
थोड़ी मोटी चमड़ी रखी है ना।
अगर अगर नहीं, हमें हम तैयार हैं, मोटी चमड़ी तो है ही।
<laughs>
मेरा कहना है कि हम तो सकारात्मक बात बोलने के लिए तैयार हैं, इसमें कोई राजनीतिक भेद मतभेद की बात नहीं है।
हाँ।
अगर अर्थव्यवस्था गुलो गुलजार हमें कर देगी तो हम भी तालियां बजाएंगे, उसमें क्या बात।
ABP NEWS आपको रखे आगे।